नमस्कार साथी तेयों पिछली कच्छा में हमने साधारणपवाद अध्या के अंतरगण धारा यानि कि पुलिस की सहायता हमें ना मिल सके उस दोरान प्राइबेट पेत्रच्छा के अधिकार का प्रियोग करते हुए उनकी सुरच्छा कर सकते हैं इसके बारे में क्या-क्या उपबंध हैं क्या नहीं पिछले SI के पेपरों को अगर देखा जाए पिछले वर्स के तो इस एरिया से आपका एक कोस्चन हर एक पेपर में आया था इसलिए इस बार भी संभावित है कि इतना important part है कि आपका एक कोस्चन यहां से मिलना लगभगता है इसलिए ध्यान से आप लोग पढ़िएगा देखते हैं अगला हिस्सा क्या है private प्रतिरच्छा के बारे में private प्रतिरच्छा क्या है इसमें इसे हम कभी कभी self defense भी कहते हैं self defense में हम तमाम ऐसे कारिक कर सकते हैं जो अपराद की स्रेणी में नहीं आते हैं उनके लिए क्या क्या है यह धारा पहला important question है धारा 96 से धारा 106 तक इसका प्रावधान दिया हुआ है 96 to 106 तक self defense के बारे में प्रावधान दिया हुआ है इसके बारे में हमें पढ़ना है किन धाराओं में कौन सी बाते हैं कब हमारे private प्रत्रच्छा का अधिकार मृत्व कारित करने तक हो सकता है इसके बारे में भी जानना है सबसे important question वहीं से आपका बनेगा तो देखते हैं अलग-अलग धाराओं में क्या-क्या उबन है धारा 96 से धारा 106 तक self defense के बारे में क्या है ठीक है धारा 96 क्या कहती है धारा 96 यह कहती है कि private प्रत्रच्छा में की गई कोई बात अपराध नहीं होगी प्राइवेट प्रतिरच्छा अपराद नहीं अगर सिर्फ इतना लिख करके पूशता है कि किस धारा की अंतरगत कहा गया है कि प्राइवेट प्रतिरच्छा में की गई कोई बात अपराद नहीं है तो आप अंसर चुनेंगे धारा 96 अभी ये अधिकार नहीं दे रही है यहाँ पर जो एक confusion का point है यह है कि कौन सी धारा आपको private पितरच्छा का अधिकार देती वो अलग है धार 96 कहती है कि private पितरच्छा में की गई कोई भी बात अपराध नहीं होगी और इस बात की चर्चा नहीं कर रही है कि आपको private पितरच अच्छा का अधिकार होगा उसके लिए धारा 97 है आपका उसके लिए आपकी धारा 97 है 97 क्या कहती है उसके बारे में हम देखते हैं धारा 97 अधारा 97 क्या कहती है ठीक अब बात आए private पितरच्छा कि कौन सी बात सरीर और संपत्य हमें private पितरच्छा का अधिकार किसके किसके लिए मिला है सरीर के लिए और संपत्य के लिए किसकी सरीर स्वयम की अन्यकी इसी तरह संपत्य किसकी स्वयम की अन्यकी यानि कि हमें सरीर के विरुद्ध सरीर अपने बचाने के लिए private पितरच्छा का अधिकार प्राप्त है संपत्य बचाने के लिए private पितरच्छा का अधिकार प्राप्त है किसकी सरीर स्वयम की सरीर के विरुद भी अपराध नहोंने देना अन लोग के भी सरीर की सुरच्छा आप कर सकते हैं स्वयम की संपत्य की भी सुरच्छा कर सकते हैं अन की भी सुरच्छा कर सकते हैं सिर्फ आपको अपने ही सरीर की नहीं अपने ही संपत्य की नहीं अपने सा साथ हर व्यक्ती हर व्यक्ती को अधिकार होगा हर व्यक्ती को प्राइवेट परतिरच्छा का अधिकार है हर वेक्टिस से मतलब यह है कि जो सिटीजन आफ इंडिया है यानि नागरिक है भारत के उनको भी है कोई विदेशी आया हुआ है उसको भी अपने सरीर और संपत की प्राइबेट प्रत्रच्छा का अधिकार है यानि कि हमें प्राइबेट प्रत्रच्छा के अधिकार की सक्ति कौन देता है धारा 97 प्राइबेट प्रत्रच्छा अपराध नहीं होगा यह बात कौन सी कहती है धारा 96 इसमें आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए नहीं तो आपका गलत हो जाएगा नहीं तो आपका गलत अधारह 002 इक precious बात कहती है क्या कहती है कि मान लीजिए कोई बच्चा हो पागल हो 삼 polarizationinde हो क्या उसके विरुद्र भी आपको private प्राम प्राप्त है फो इस ऊसके इस प्रणहत को तो आपसे पुछेगा पुछेगा एक 15 कैति है पागल व्यक्ति, मत व्यक्ति, यानि नसे में हो, या बालक, किसी भी आयू का कोई बालक हो, क्या उसके बिरुद्ध में प्राइबेट पितर अच्छा का अधिकार प्राप्त है? आदिके बिरुद्ध भी प्राप्त है, यानि कि पागल व्यक्ति अगर आपके सरीर्या संपत्य को नुक्सान पहुचा रहा है, आप अपने प्राइबेट पितर अच्छा की सक्ति का उप्योग कर सकते हैं, मत व्यक्ति नसे में कोई व्यक्ति है, वो आपके सरीर्या संपत्य को नुक्सान पहुचा रहा है, तो उसके बिरुद्ध भी आप प्राइबेट पितर अच्छा का अधिकार है, कोई बालक है, बालकपन में अगर इस तरीके की कोई एक्टिविटी कर रहा है, तो आपको उ तीनो तीन तरीके की बाते कहते हैं, धारा 96 कहती है प्राइबेट पत्रच्छा अपराद नहीं, धारा 97 कहती है आपको अपने और दूसरे की सरीर और संपत्य की प्राइबेट पत्रच्छा का अधिकार है, धारा 98 कहते हैं कि यह अधिकार पागल व्यक्ति, मत व्यक्ति और बालक के विरुद्ध भी आपको प्राफ्थ है तीनों धारा ये मोस्ट इंपार्टेंट हैं तो यह आप मान के चलिए इन में से कोई भी प्रस्थ आपका आ सकता है धारा 96 से लेकर के धारा ठानवे ये एक तीनों एक क्रम में लिखी हुई है इसको ध्यान रखेगा इसका स्क अधिकार की लिमिट क्या होगी आप कितना अस्तर तक बल्प्रियोग कर सकते हैं इस बात के लिए धारा निन्यानवे है तो धारा निन्यानवे आप लिख लीजिए ठीक है कि ठीक है प्राइवेट प्रतिरच्छा के अधिकार की सीमा क्या होगी अधिकार की सीमा लिमिट इसके बात की चर्चा करती है कि कितना होगी कितना होगी इतना जितना सदभाव पूरवक हो जितना आपको लोग प्राइवेट की सहायता न मिल सकती हो उतनी अपहान जितनी आवस्चक है यह सीमा क्या होगी? उतनी अपहान जितनी आवस्यक है. आप उतनी अपहान अपने संपत्य और सरीर की सुरच्छा के लिए कर सकते हैं, जितनी आवस्यक है. ठीक है? यानि कि कुछ बल प्रियोग करके अगर हम रोक सकते हैं अपने विरुद्ध होने वाले अपराद को, तो उतना ही बल प्रियोग करेंगे, उससे ज़्यादा बल प्रियोग नहीं करेंगे. जितना न्यायानुमत हो, रिजनेबल हो, युक्त युक्त हो, उतनी अपहान करेंगे, आपके द्वारा किया गया कोई भी कार, अपराद की स्रीडी में नहीं आएगा, ठीक है? आपको बचाओ मिलेगा, पूर्ण रूपेड बचाओ मिलेगा, कोई बात अपराद नहीं, लेकिन अगर लिमिट पार करेंगे, तब आपको खत्रा रहेगा, लिमिट कितन से धारा सो, धारा एकसो तीन, धारा सो, सरीर के विरुद्ध अपराधों के मामले में मृत्व कारिद करने तक के अधिकार की, और एकसो तीन, संपत्ति के विरुद्ध मृत्व कारिद करने तक के अपराद की बात करता है, इन दो धाराओं पर आपको विसेश ध्यान देना होगा तो इन धाराओं में क्या-क्या सर्थे हैं किन आप राधों के विरुद्ध आपको मृत्य कारित करने तक जो खिम उठाने का आधार प्राप्त है उसकी चर्चर हेगी धारा 100 धारा सो बहुत ध्यान से पढ़िएगा ठीक है धारा सो क्या कहती है धारा सो मोश्ट इंपार्टेंट सबसे इंपार्टेंट धाराओं में है यहां की धारा सो कहती है शरीर के विरुद्ध अपराद कौन से अपराद नीचे पढ़ेंगे मृत्यू कारित करने तक अधिकार मृत्यू कारित करने तक का आपको अधिकार है कि सामने जो विक्ति है उसकी मृत्यू भी कारित की जा सकती है कितना क्या-क्या पहली कंडिशन है हमला मृत्य के आसे से आपके उपर हमला होता है उस हमला का उद्देश क्या है कि आपकी मृत्य कारित कर दी जाए तो आप सामने वाले हमला वर की भी मृत्य कारित कर देंगे तो आपने कोई अपराद नहीं किया है हमला कैसा हो कि ऐसा हो कि आसे से मृत्य कारित करना हो जाए आपकी मृत्य हो सकती है तो आप अपने अधिकार का प्रियोग उस हमलावर के मृत्य कारित करने तक का कर सकते हैं दूसरा है, हमला, घोर उपहती, ऐसा हमला आप पर हो रहा है, जिससे आपको घोर उपहती हो जाएगी, केवल उपहती नहीं, घोर उपहती, ग्रेवियस हर्ट हो जाएगा, तेक है, उस कंडीशन में भी आप हमला वर की मृत्त कारिद करने तक का अपनी अधिकार का सकते हैं, तीसरा है, बला संग के आसे से हमला, ऐसा हमला जो बला संग के आसे से किया गया हो, ठीक है, यानि रेप, रेप के आसे से अगर हमला किया गया है, रेप कारित होने की संभावना है, तो आप हमला वर की मृत्त कारित करने तक का जोखिम उठा सकते हैं, कोई बात अ नहीं होगी। चाथ है हमला ऐसा प्रकीर्ति विरुद्ध काम्त्रिष्णा, ऐसा हमला जो प्रक्रीप विरुद्ध काम्त्रिष्णा ठीक है। यानि कि ऐसा sexual harassment जो unnatural हो। नेचुरल तरीका नहीं अनेचुरल तरीके से अगर कामतिशना की कोई पूर्ती कर रहा है प्रकेरत के विरुध प्रकेरतिक व्योस्था के विरुध तो उस हमले के विरुध भी आप हमलावर के मृत्व कारित करने तक का जोखिम उठा सकते हैं प्रकिर्ट विर्ध काम्तिष्णा के लिए आसे से हमला हो पांचवा है बेपाहरण या अपाहरण के आसे से किया गया हमला पांचवा है आपका यह है वेपाहरण या अपाहरण आपका अपाहरण या बेपाहरण हो रहा है आपका या अन्य का किसी का भी हो रहा है तो आप ऐसा रिस्क उठा सकते हैं अपने प्राइबेट प्रत्रच्छा का अधिकार का प्रयोगिस प्रकार कर सकते हैं कि हमलावर की मृत्य हो जाए तो आपने कोई भी अपराद नहीं किया है छठवा है सदोस परिरोद छठवा क्या है आपका सदोस परिरोद यानि कि दोस्पूंड ढंग से आपको कोई डिटेन करे बंद कर दे परिरुद कर दे आपको आने जाने ना दे आप इस अधिकार का प्रयोग कर सकते हैं लेकिन यहां सर्त है सदोस परिरोद के मामले में एक सर्त है यहां पर यदि लोग प्राधिकारी की सहायता नाप्राप्त हो सके यानि कि आईसी जगा परिरुद कर रहा है कि आप कितना भी चिलाए यह यह कोई नहीं सुनेगा लोग प्राधिकारी की सहायता नहीं मिलेगी तब अंतिम रास्ता क्या बचा उसको मार के भाग जाईए लेकिन अगर सहायता मिलने की संभावना है तब आपको मृत्त कारित करने तक का अधिकार नहीं होगा यह अधिकार तभी आप प्रियोग कर सकते हैं सदोस परिरोध के विरुद्ध जब लोग प्रादिकारी की सहायता आप प्राप्त नहीं कर सकते हैं ठीक है अगला है सात्मा यह नया जोड़ा गया है ठीक है 2013 में जोड़ा गया है सात्मा 2013 में जोड़ा गया है पहली चीज 2013 भी जानना है आजकल एसीड अटेक की घटनाएं बढ़ रही है तो उसके लिए भी जोड़ा गया है जी में 2013 में ठीक है अमल से हमला जिसको आप एसीड अटेक के नाम से जाने जाता है अगर अमल तेजाव आदि को कोई फेक रहा है अमल से हमला कर रहा है ठीक है उसका प्रेत्न कर रहा है घोर उपहती हो सकती है मृत्य तक हो सकती है तो आपको भी अब 2013 में जोड़ गया है अब आपको अधिकार है कि आप मृत्व कारित करने तक अपने अधिकार का प्रियोग कर सकते हैं यानि कि धारासों में 7 आधार दिये गए हैं 7 आधारों के आधार पर यदि आप पर हमला हो रहा है तो आप जोखिम कितना उठा सकते हैं हमलावर की मृत्व कारित कर देंगे तो आपने कोई अधार याद रखेगा प्रशन पूचेगा कि निमलिकित में से किन आधारों पर या कैसा आपके विरुद्ध अपराद हो कि आप मृत्त कारित करने तक अपने प्राइबेट पितरच्छा के अधिकार का प्रियोग कर सकते हैं थारा सो के अंसार तो आप बताएंगे मृत्त के आसे से हमला हो घोर उपहत के आसे से हमला हो रेप के आसे से हमला हो प्रकृत बिरुद्ध काम चुछना के आसे से हमला हो, अपारण व्यपारण के आसे से हमला हो, सदोस पर रोध के आसे से हमला हो, लेकिन लोग प्राधिकारी की सहायता नहीं प्रात की जा सकती, या acid attack हो, अमल से हमला हो, तो हम हमलावर की मृत कारित करने तक का रिस्क उठा स सो कहती है, सरीर, सरीर सब्द जरूर याद रखिएगा, सरीर वाला मामला धारा सो में है, संपत्ति वाला मामला एक सो तीन में जाएगा, सो के बाद, धारा 101 में देखते हैं, क्या लिखा हुआ है, ठीक है, वो आपका प्रश्ण नहीं बनेगा, बस आप जान लीजिए, 101 कहता है, कि अगर सो के आधार में कोई बात नहीं आती है, आने कोई अपराद है, तो मृत्व कारित करने तक का जोखिम मत उठाएगा, यह प् ज्यां रहेटा है, प्रतिरच्छा का अधिकार कब शुरू होता है? और अन्त होता है? तो जैसे, ठीक है, अधिकार का सुरू होगा, धारा नंबर नहीं पूछेगा, यह जो अधिकार है, यह अधिकार जो आपका है, ठीक, हमला प्रारंभ। यह अधिकार शुरू हो जाएगा अधिकार भी आपका प्रारंभ हो जाएगा और हमला या आसंका तो अधिकार भी क्या होगा आपका समाप्त हो जाएगा जब तक आसंका बनी हुई है तब तक आपका अधिकार रहेगा आसंका कि समाप्त होते ही आपका अधिकार समाप्त हो जाएगा इस बात को याद रखेगा धारा 101, 102 इन ही सब चीज़ों से संबन दित है, सामाने तोर पर धारा नंबर से आपका प्रस्ट नहीं बनेगा, इसलिए उसको पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस आप इतना जान लीजे कि जब आसंका शुरू हुई, तब हमारा अधिकार शुरू हो गया, जैसे ही आसंका समा समाप्थ हुई, तुरंथ हमारा अधिकार समाप्थ हो जाता है, पुलिस पहुच गई, आपका अधिकार समाप्थ, ठीक है, आसंका समाप्थ हो जाएगी, पुलिस को देख पर हमलावर भागेंगे, ठीक है, इसके बाद 103 में, संपत्य के मामले में, ठीक है, धारा 103 क्या कह अपराद यहां पर मृत्य कारित करने तक अधिकार वे कौन से अधिकार हैं, वे कौन से अपराद हैं, जो समपति के विरुद्ध होते हैं, कि जब आप मृत्य कारित करने तक का रिस्क उठा सकते हैं, उधारा 103 में लिखा हुआ है, पहला है लूट, लूट जानते हैं, लूट आगे पढ़ेंगे, अगर आपको कोई लूट रहा है आपकी संपत्ति, तो आप मृत्य तक का जोखिम उठा सकते हैं, लूट क्या है, यह रात में आपका ग्रह भेदन कोई कर रहा है, तो आप मृत्य कारित करने तक का रिस्क उठा सकते हैं, आपका हो चाहिए, अन्न के किसी संपत्ति को इस तरह नुक्सान पहुचा रहा है, तीसरा है अगनी द्वारा रिष्ट, आप जहां रहते हैं, भंडार करते हैं, कुछ भी आपने उपयोगी अस्थान बना रखा है, यदि आग कोई लगाने जा रहा है, तो आप मृत्य कारित करने तक का अपने अधिकार का प्रियोग कर सकते हैं, आग लगाना उसी कटेगरी में जाएगा कि आप मृत्य की, ठीक चाहे आवास हो, चाहे गोदाम हो, कहीं पर भी कोई अगनी द्वारा नुकसान पहुचा रहा है, आग लगा कर, तो आप मृत्य कारित करने तक के अपने अधिकार का प्रियोग कर सकते हैं, चौथी कटेगरी अलग है, चोरी, रिष्ट या ग्रह अतिचार, लेकिन यहां भ चाहर, अगर ऐसा कोई अपराध कर रहा है, इसके साथ अगर मृत्य की मृत्य की आसंका हो जाए, केवल चोरी, केवल रिष्ट केवल ग्रह अतिचार में आपको अधिकार नहीं है मृत्य तक अधिकार का प्रियोग करने लेकिन इस चोरी के दोरान रिष्ट के दोरान ग्रहतिचार के दोरान यदि आपकी या किसी की मृत्व की भी संभावना जुड़ जाए तो आपके अधिकार का प्रियोग मृत्व कारित करने तक का हो जाएगा यह चहुता इस तरीके से जो है सर्थ के साथ है यानि कि कोई में चाहे गोदाम में मृत्व कारित करने तक का अपने अधिकार का प्रियोग कर सकते हैं चोरी रिष्ट या ग्रहतिचार कर रहा है और साथ में मृत्व की आसंक्या भी उत्पन हो गई तो आप मृत्व कारित करने तक का आपको अधिकार दिया जाएगा यदि हमलावर की या ऐसा करने वाले अपराधिक की मृत्व भी आप कारित कर देंगे, तो आपने कोई भी अपराध नहीं किया है, धारा 103 किस्से संबंदित हो गई, संपति से संबंदित हो गई, और धारा 100 किस्से संबंदित हो गई, हमें उन सर्तों को बताते हैं, जिनके आधार पे हम हमलावर की आपराधिक की मृत्व भी कारित कर देंगे, तो कोई भी बात अपराध नहीं होगी, ध्यान रखिएगा सभी सर्तों का, और इसकी भी आप फोटो ले लिजे, चारो आपको याद रहना चाहिए, यही आधार बना करके पूछेगा कि निमलिखित कौन-कौन से आधार हो सकते हैं, संपत्य के विरुद्ध कौन-कौन से अपराध हो सकते हैं, जब आपको प्राइबेट परतर अच्छा का अधिकार मृत्व कारित करने तक का होगा, यह चीजों को आपको जानना है, फिर इसी तरीके से 104 क्या कहता है, 104 कहता है कि अगर यह सरते पूरी नहीं है, तो आप मृत्व कारित नहीं कर सकते हैं, यह सरते अगर पूरी नहीं है, तो आप मृत्व कारित नहीं कर सकते हैं, जब आसंग का समाप्त हो जाएगी तब समाप्त हो जाएगा इसलिए 104 और 105 से प्रश्न सामाने तोर पर नहीं पूछा जाएगा आपसे 106 कुछ होर कहता है 106 आपके लिए important हो सकता है कि यहां private प्रत्रच्छा के अधिकार का जो प्रियोग हो रहा है वो अपराधी के विरुद्ध हो रहा है जो अपराध कर रहा है उसके विरुद्ध हो रहा है तो क्या ऐसा भी संभावना है तो क्या ऐसी भी संभावना है कि निर्दोस व्यक्ति अगर उसमें मार दिया जाए या निर्दोस व्यक्ति को चोट लग जाए तो क्या होगा उसके बारे में धारा 106 क्या कहती है धारा 106 पूछेगा निर्दोस व्यक्ति को ठीक है चाति पहुंचे यदि आपके प्राइबेट प्रतरच्छा के अधिकार के प्रियोग के दौरान निर्दोस व्यक्ति को ठीक पहुंचता है तो आपका क्या अपराद होगा या नहीं होगा तो आप इसको बहुत अच्छे से जानिए ठीक है जोखिम उठा सकते है मतलब क्या है मतलब क्या है यानि कि हमलावर जो आप पर है जो अपरादी है उसके विरुद्धियर या प्राइबेट प्रतरच्छा का प्रियोग कर रहे हैं लेकिन जो अपरादी नहीं है पास ही खड़ा हुआ है निर्दोस व्यक्ति है अगर उसको भी छती पहुंचती है तो आपने कोई भी अपराद नहीं किया यानि कि आप जो जो जोखिम उठाएं है वो न्याय युक्त है जेस्टिफिकेबल है आप निर्दोस व्यक्ति के च्छत उठाने की जोखिम उठा सकते हैं अपने और दूसरे के सरीर और संपर्ति को बचाने के लिए यानि कि निसा आप प्राद प्रयवेट प्रत्रच्चा की उपयोग में ऐसा किया है सदभावपूरवक्त तब भी आपने कोई अपराद नहीं किया है यह आपके प्राइबेट प्रत्रच्च्छा से जुड़े हुए प्रशन थे इससे बाहर कोई भी प्रस्ट नहीं आप से पूछा तो आपके साहब हमने नहीं किया था उसलिए इनकी घुति है अगले वीडियो में जलदी ही आपके साथ दूस प्रेरम्ण के पढ़ेंगे दुस्त प्रेंड के बाद आने धीरे धीरे आपके सभी चेप्टरों के पढ़ाया जाएगा, इमानदारी से क्लास करिए सारे सेक्संस को, जितनी बात आपके लिए संभावित है प्रश्म को उचने की बस उतना ही पढ़ाया जाएगा, आई पीसी पढ़ना उद्देश से मत प्रश्मों के अंसार अपना उद्देश रखिए, प्रश्म साल्व होने चाहिए और लिखे हुए सिधान्त आपको पढ़ते हुए समझ में आने चाहिए, इस उद्देश के साथ आप पढ़ाई करिए, निश्चित ही आपको सफलता प्राप्त होगी, मेहनत करिए, कोई भ जैसे ही वीडियो अपलोड हो, आपके पास तुरंट पहुंच जाए उसकी सूचना कि हाँ, अगले चेप्टर का वीडियो अपलोड हो गया है, इन चीजों को करते हुए, अपनी पढ़ाई पर ध्यान दीजिए, परिछाएं होने वाली हैं, इसलिए मेहनत से दोहराईए, स्क्रीन साट आदे आप ले लिजे ताकि कोई समस्या ना रहे, यह भी आपका प्रस्न है, इसका भी स्क्रीन साट ले लिजे, अगली वीडियो में एबेटमेंट या दुस्प्रेण के साथ हम फिर उपस्तित होंगे, तब तक के लिए धन्यवाद,